टीम India साउथ AFRICA दौरे पर है। इस दौरे पर टीम के यंग खिलाड़ियों का शानदार प्रदर्शन दिखा। पहले टी ट्वेंटी सीरीज में यंगस्तान का कमाल दिखा, जहां टीम ने सीरीज एक एक की बराबरी पर खत्म की। लेकिन जिस तरह का खेल युवा खिलाड़ियों ने दिखाया, उसने सभी क्रिकेट फैंस का दिल जीत लिया। वनडे सीरीज में फैंस को मिली बड़ी खुशी, क्योंकि टीम ने वनडे सीरीज में साउथ AFRICA को दो एक से करारी शिकस्त दी है। टीम ने इस जीत के साथ ही AFRICA में दूसरी बार वनडे सीरीज अपने नाम कर ली है। लेकिन इस जीत के साथ ही टीम India ने एक बड़ा RECORD अपने नाम कर लिया है। भारतीय टीम ने तोड़ दिया है ऑस्ट्रेलिया का RECORD. चलिए आपको बताते हैं क्या है पूरा मामला। टीम India का साल 2023 शानदार रहा है। भले ही टीम इस बार विश्व कप ना जीत पाई हो, लेकिन पूरे वर्ल्ड कप में टीम India का प्रदर्शन बेहतरीन था। टीम ने लगातार 10 मैच जीते थे। बात करें इस साल की तो साल 2023 में भारत ने कुल 35 वनडे मुकाबले खेले हैं, जिसमें टीम ने 27 मैचों में जीत दर्ज की है। इसमें साउथ AFRICA के खिलाफ मिली आखिरी मैच की जीत भी शामिल है। वहीं ऑस्ट्रेलिया टीम ने साल 1999 में सैंतीस वनडे मैच खेले थे, जिसमें से ऑस्ट्रेलिया ने 26 जीते थे। इस तरह से भारत ने ऑस्ट्रेलिया का 24 साल पुराना RECORD तोड़ दिया है। अगर साउथ AFRICA के खिलाफ वनडे सीरीज की बात करें तो टीम ने अपना पहला मुकाबला आठ विकेट से जीता था। वहीं टीम India को दूसरे मुकाबले में हार का सामना करना पड़ा था, लेकिन अब टीम India ने तीसरा और आखिरी वनडे मैच 78 रनों से जीत लिया है। इसी के साथ टीम India ने सीरीज दो एक से अपने नाम कर ली। तीसरे मैच में भारत के लिए sanju samson ने कमाल का प्रदर्शन किया। उन्होंने 108 रनों की तूफानी पारी खेली। वनडे क्रिकेट में उनका ये पहला शतक है। तिलक वर्मा ने बावन रनों का योगदान दिया। इसके अलावा arshdeep सिंह ने पूरी सीरीज में अच्छा प्रदर्शन किया था। उन्होंने इस सीरीज में 10 विकेट चटकाए थे। इसी वजह से उन्हें प्लेयर ऑफ द सीरीज का अवार्ड दिया गया। बता दें, साउथ AFRICA के खिलाफ अब टीम India को दो मैचों की टेस्ट सीरीज खेलनी है। वहां देखना दिलचस्प होगा कि क्या India अपने इस प्रदर्शन को दोहराती है और पहली बार साउथ AFRICA की धरती पर टेस्ट सीरीज जीत पाती है या नहीं।